तो फ्रेंड, वॉरेन बफे ने एक बार कहा था कि अगर आप सोते समय पैसे नहीं कमा रहे हो ना, तो आपको उन पैसों के लिए पूरी जिंदगी भर काम करना पड़ेगा। फिलहाल बात तो सही है, क्योंकि अगर आपने इन्वेस्टमेंट की आदत नहीं डाली, कितने भी आप छोटे हो, आपकी एज ट्वेंटीज़ है, थर्टी है, फोर्टीज़ में हो, अगर आपने इन्वेस्टमेंट की आदत नहीं डाली ना, तो लॉन्ग टर्म में आपको तब तक काम करना पड़ेगा जब तक ये लाइफ रहेगी। सो बहुत कुछ डिस्कस करेंगे इस वीडियो में, और ये भी डिस्कस करेंगे कि एक कैसे लोअर मिडिल क्लास का इंसान कैसे करोड़पति बन सकता है, कैसे अमीर बन सकता है, क्या स्ट्रेटेजी फॉलो करनी पड़ेगी, क्या क्या रहेगा। बहुत एक्साइटेड वीडियो होने वाली। जो मेरे चैनल पहली बार आए हैं सब्सक्राइब जरूर कर लेना, नोटिफिकेशन क्लिक कर देना, सो that इस चैनल की वीडियो सबसे पहले आपको मिलती रहे। इंस्टाग्राम पे भी फॉलो कर लेना, एंड जितने भी आप चाहो ना तो आप व्हाट्सएप पे पिंग कर सकते हो, सो that ना मैं आपको हमेशा रिस्पॉन्स करता रहूंगा। So without any further delay start करते हैं। नॉर्मली हम लोग ये सोचते हैं ना कि यार कि हम एक लोअर मिडिल क्लास के इंसान हैं और हम ना ये जो अमीर लोग होते हैं हम उन तक नहीं पहुंच सकते, या हम उन तक उतना अब उतने अमीर नहीं बन सकते हैं, क्योंकि कुछ ना कुछ तो कमी रहती होगी, कुछ ना कुछ उनके एक्शन में या हमारे एक्शन में कमी तो रहती है, डेफिनेटली कमी रहती है। और अगर बात ये करते हैं कि जो लोअर मिडिल क्लास का है, अगर उसकी सैलरी टेन थाउजेंड है, टेन थाउजेंड है तो कैसे वो अमीर बन सकता है, इसके लिए भी एक चैलेंज तो रहता है। क्योंकि कमेंट में सेक्शन आया, समीर जी ने क्वेश्चन पूछा कि सर एक लोअर मिडिल क्लास का इंसान या कॉमन मैन मैन कैसे अमीर बन सकता है, क्या स्ट्रेटेजी फॉलो करनी पड़ेगी, थोड़ा इसको जरूर बताना सो that हम कर सकते हैं। तो मैं ये कहना चाहूंगा यार कि देखो, सबसे पहले लोअर मिडिल क्लास पर्सन होता है, अगर जो भी सैलरी कमा रहा है ना, तो हम अपनी आदतों से, हम अपनी आदतों से बेसिकली या तो लोअर मिडिल क्लास या मिडिल क्लास या अपर क्लास बनते हैं, राइट। लेकिन अगर शुरुआत हमारी बहुत कम सैलरी में है, एग्जाम्पल मैंने एग्जाम्पल दिया है कि टेन थाउजेंड का, क्या टेन थाउजेंड से अमीर बना जा सकता है जिसकी सैलरी टेन थाउजेंड है? लोगों ने पूछा कि सर सैलरी तो बहुत लोग की होती है जिनका आप बताते हो कि बहुत अच्छा पैसा कमा सकते हैं, लेकिन कुछ लोग की सैलरी तो बहुत कम होती है, क्या करना पड़ेगा ऐसे कि जिसके कारण हम बहुत अच्छा अमीर बन सकते हैं, फाइनेंशियली स्ट्रांग बन सकते हैं। तो देखो बात सिंपल है, अगर आपकी सैलरी टेन थाउजेंड है ना, तो सबसे पहले यार आपको ना, आपको पता है कि सबसे पहले आपको अपनी स्किल्स बढ़ानी पड़ेगी। स्किल्स ऐसी बढ़ानी पड़ेगी कि आपको कुछ ऐसी चीज़ सीखनी पड़ेगी ना कि समझ लो कि वो सीखने के बाद आपको कहीं भी जॉब मिल सके, जॉब के साथ साथ आपको एक सेकेंडरी इनकम मिल सके, सेकेंडरी, सेकेंडरी सोर्स मिल सके। अगर आप जॉब करते हो, अगर आप बहुत अच्छा वक्ता हो, बहुत अच्छा बोलते हो, तो आप अपना यूट्यूब चैनल शुरू कर सकते हो। यूट्यूब चैनल शुरू करने पे बहुत अच्छा अर्निंग कमा सकते हो उसमें, ठीक है ना। अब किसी किसी की हॉबी होती है कि वो गेमिंग खेलना, कुछ लोग गेमिंग के बहुत पसंद होते हैं, उनको गेम खेलना बहुत अच्छा लगता है। आप वो गेम खेल के वीडियो बना के यूट्यूब में डाल सकते हो, उसका भी यूट्यूब बहुत अच्छे पैसे देता है, राइट। कुछ लोग का ऐसा होता है कि उनको राइटिंग स्किल्स बहुत पसंद होती है कि यार मैं बहुत अच्छा लिखता हूँ, ठीक है ना। आप कंटेंट राइटिंग कर सकते हो, कंटेंट राइटिंग में भी आजकल बहुत अच्छा पैसा है। कुछ लोग ना बोलते हैं, घूमते रहते हैं, उनको घूमने का बहुत शौक होता है, तो आप ब्लॉगर बन सकते हो। आजकल तो यार ब्लॉगिंग में ना, सच बताऊं, यूट्यूब में ब्लॉगिंग में बहुत पैसा है, सब जानते हैं। कहीं भी घूम रहे हैं, एक्सप्लोर कर रहे हैं, कहीं भी जा रहे हैं, जयपुर चले गए, दिल्ली चले गए, मुंबई चले गए, आप वहां का वीडियो बना के डाल सकते हो, लोगों को दिखा सकते हो कि मैं कहाँ घूम रहा हूँ।
तो ये चीजें हैं ना, ये स्किल्स की बात मैं कर रहा हूं, क्योंकि देखो टेन थाउजेंड सैलरी तो कम है, बात तो सही है, बिल्कुल सैलरी तो कम है, लेकिन कैसे बना जा सकता है अमीर, उसकी टेक्निक मैं आपको बता रहा हूं। लास्ट में एक फंड के बारे में बताऊंगा, म्यूचुअल फंड रिलेटेड इन्वेस्टमेंट के बारे में, कि जो फंड में आप इन्वेस्ट करके अच्छा पैसा कमा सकते हो, ठीक है ना। तो ये वाली बात हो गई कि आपको स्किल सीखनी पड़ेगी, स्किल सीखने के बाद आप बहुत अच्छा पैसा इसमें कमा सकते हो, पहली बात हो गई। अब स्किल सीखने के बाद आप पार्ट टाइम में पहले काम चालू कर सकते हो। अगर आप जॉब कर रहे हो तो आप पार्ट टाइम में वो काम चालू कर सकते हो। धीरे धीरे जब आपको स्किल्स धीरे धीरे डेवलप होने लगेगी ना, तो आपको कहीं ना कहीं ऐसा लगने लगेगा कि यार आप एक सेकेंडरी इनकम आप जनरेट कर रहे हो, जहां से आपको एक अलग से इनकम मिल रही है। अब वो इनकम को आप वो इनकम को कोशिश करो ना, इन्वेस्टमेंट करो। इन्वेस्टमेंट में हमेशा जरिया देता रहता हूं। आजकल तो इतने सिंपल एप्लीकेशन आ चुके हैं फोन पे के माध्यम से कि आप वहां से हंड्रेड टू हंड्रेड में इन्वेस्टमेंट कर सकते हो। अच्छा, कुछ लोगों को प्रॉब्लम केवाईसी में हो रही थी, मैं आपको बताऊं पिछले दो तीन दिनों से केवाईसी का थोड़ा सा टेक्निकल इश्यूज आ रहा था, जो ट्यूसडे तक रिजॉल्व हो जाएगा। जो मेरी जैसे कस्टमर केयर में बात हुई है, ट्यूसडे तक रिजॉल्व हो जाएगा केवाईसी, तो टेंशन लेने की बात नहीं है। आप फोन पे से केवाईसी कंप्लीट करके आप बहुत अच्छा उसमें स्टार्ट कर सकते हो इन्वेस्टमेंट। मैंने ऑलरेडी वीडियो बना रखा है। अब देखो, इन्वेस्टमेंट की बात मैं क्यों करता हूं हमेशा, क्योंकि आपको पता है कि हर साल सिक्स परसेंट इन्फ्लेशन होता है, महंगाई छह परसेंट बढ़ रही है। अगर आप पैसा बैंक में भी डालते हो, एफडी में भी डालते हो, अगर एफडी आपको सिक्स परसेंट रिटर्न दे रही है तो आपको सिक्स परसेंट आपको तो देखो यार इन्फ्लेशन ही हो रहा है, तो ओवरऑल ये आपका ना इनकम क्या हो गया, इनकम आपका जीरो हो गया यहाँ पास, मतलब आपको कुछ नहीं मिला यहाँ पास। तो बेसिकली देखा जाए तो आपका जो इन्वेस्टमेंट, जो आप पैसा डाल रहे हो, एफडी में डाल रहे हो, आरडी में डाल रहे हो, तो कोई मतलब नहीं हुआ वहां करने का। इसलिए हमेशा मैं बोलता हूं कि आप इन्वेस्टमेंट का प्लान करो। देखो यार, जब तक हम जो सोचते हैं ना, अगर हम प्लान कर रहे हैं कि चलो सर ने वीडियो बना ली और हम स्टार्ट करते हैं, आपको स्टार्ट कर ही लेना है। अगर आप आज सोचा आपने ना, तो शुरू करो कि कोशिश करो कि आज ही शुरू कर दें, क्योंकि अगर आप कल तक वेट किए तब तक ना दिमाग, अपना ब्रेन कुछ और एक्टिविटी सोचेगा, बोलेगा नहीं यार अब कल नहीं परसों शुरू करेंगे। तो ये चीजें जितना जल्दी शुरू करोगे उतना अच्छा रहेगा, ठीक है। पहली बात तो सबसे पहले मैं फोकस किया कि सबसे पहले आपको ना स्किल्स पे काम करना पड़ेगा, मतलब आपकी स्किल्स के काम, इस स्किल्स पे आपको काम करना पड़ेगा। स्किल्स में आपको यूट्यूब में काम कर सकते हो, आप ब्लॉगिंग पे काम कर सकते हो, आप कंटेंट राइटिंग पे काम कर सकते हो। दो चीज, दो तीन चीजें ऐसा है जो आप आराम से काम कर सकते हो। देखो, कुछ लोग बहुत कंप्यूटर में एक्सपर्ट होते हैं, तो आप एक्सेल, एम एस एक्सेल सीख सकते हो, एम एस वर्ड सीख सकते हो, वहां पास आपसे आपको जॉब कहीं भी मिल सकती है, एक पार्ट टाइम इनकम आप कहीं भी जनरेट शुरू कर सकते हो। चलो, ये बात तो हुई स्किल्स की। अब सेकंड बात करती है, होता है कि अगर आपकी सैलरी दस से बारह हजार है तो आप कैसे अमीरों की कैटेगरी में आ सकते हो। देखो, समय तो लगेगा क्योंकि पैसा यहां बहुत कम है। पैसा कैसे बढ़ाना है मैंने आपको बता दिया, आपको स्किल्स क्या-क्या सीखनी पड़ेगी। लेकिन अगर आपको ये दस से पंद्रह हजार आप महीने का कमा रहे हो तो स्टार्ट करो। सबसे पहले आपको ना महीने का वन थाउजेंड, ज्यादा नहीं बोल रहा हूं मैं, महीने का वन थाउजेंड आपको ना कुछ भी करके इन्वेस्टमेंट करना पड़ेगा।
आपके पास कोई रास्ता नहीं है मेरे दोस्त, कोई रास्ता आपके पास नहीं है कि आप ये सोचोगे कि मैं ना आज कर रहा हूं कल जाके अमीर बन जाऊंगा, ऐसा कोई रास्ता नहीं हो सकता। क्योंकि आपको इसमें ना सबसे पहले आपको इन्वेस्टमेंट का प्लान करना होगा। इन्वेस्टमेंट सबसे बिगिनिंग इन्वेस्टमेंट आपको बताऊं कि सबसे पहले स्टार्ट आपको वन थाउजेंड से करना पड़ेगा। अब मैं आपको ना सीधे ग्रो एप्लीकेशन पे ले जाऊंगा। हालांकि जिन्होंने ग्रो एप्लीकेशन इंस्टॉल नहीं किया है जरूर इंस्टॉल कर लेना, अभी तो हंड्रेड रुपीज़ ही मिल रहा है, तो आप रिफर करके भी हंड्रेड रुपीज़ कमा सकते हो, ठीक है। तो सबसे पहले ग्रो एप्लीकेशन पे ले चलूंगा मैं, और ग्रो एप्लीकेशन पे सबसे पहले स्क्रीन रिकॉर्डिंग आप लोग के लिए ऑन कर देता हूं, ठीक है ना। स्क्रीन रिकॉर्डिंग आपको ऑन करता हूं। सबसे पहले एक फंड के बारे में मैं बात करूंगा, उस फंड का नाम है एक्सिस, सबको आपको दिख रहा होगा, उस फंड का नाम है Axis growth opportunity fund direct growth, ठीक है ना। ये फंड बहुत अच्छा फंड है। अब देखो इस फंड के बारे में है, आपको सब पता है कि इस फंड पे आप इन्वेस्ट करके बहुत अच्छा पैसा कमा सकते हो। म्यूचुअल फंड पे बहुत सारी वीडियो मैंने डाल रखी है। तो म्यूचुअल फंड क्या होता है, कैसा होता है, और भी जानकारी चाहिए तो ये, ये वीडियो जरूर देख लेना। इस वीडियो में मैंने सब कुछ बताया है ए टू जेड की, कि म्यूचुअल फंड में पैसे आप कौन से कैसे किस तरीके से कमा सकते हो, कौन कौन से फंड बहुत अच्छे हैं और लॉन्ग टर्म में कितना इन्वेस्ट करके आप कैसे कमा सकते हो। तो बात करें कि जिसकी सैलरी बहुत कम है, लोअर मिडिल क्लास है, मिडिल क्लास की मैं स्टोरी के साथ बताना चाहूंगा कि दस से बारह हजार सैलरी होती है, रिस्पॉन्सिबिलिटी बहुत होती है, तो कैसे हम अमीर बन सकते हैं वहां पास, ठीक है। देखो सबसे पहले एक फंड के बारे में बताऊंगा, that is called the Axis growth opportunity fund direct growth, ठीक है। इसका अभी तक 22.41 का परसेंट आया है अभी तक, जब से ये फंड आया है 22.41% है। लास्ट थ्री ईयर में 25%, लास्ट वन में 2.73 क्योंकि थोड़ा कोविड की सिचुएशन थी, एंड 22.11% है। रेटिंग 5% की इसमें रेटिंग है। आप इसमें 1000 से स्टार्ट कर सकते हो SIP। तो स्टार्ट SIP करने के लिए आपको देखो स्टार्ट SIP में से जाना होगा, ठीक है। बहुत ही सिंपल फंडा है। स्टार्ट SIP में आपको जाना होगा, इसमें 1000 क्लिक करना होगा आपको, सिंपल सी बात है। और इन्वेस्ट नाउ पे क्लिक करते ही आपकी SIP शुरू हो जाएगी। मैंने ऑलरेडी इन्वेस्टमेंट करके रखा है इसलिए इसमें नहीं करूंगा मैं, लेकिन आपको बता रहा हूं कि आप किस तरह इसमें आराम से इन्वेस्टमेंट आप कर सकते हो। देखो अगर इस, इस फंड के बारे में बात किया जाए तो इस फंड में बहुत सारी कंपनी होल्डिंग है, बहुत सारी कंपनी की होल्डिंग है इसमें। देखो बजाज फाइनेंस है, पीआई इंडस्ट्रीज है, टाटा एलेक्सी है, एवेन्यू सुपरमार्केट है, टोरेंट है। तो बहुत सारी कंपनी जो अच्छी अच्छी कंपनी है ना, वहां पास इसका फंड है। तो इस फंड में आप पैसे इन्वेस्ट करके वन थाउजेंड रुपीज इन्वेस्ट करके आप बहुत अच्छा इसमें पैसा बना सकते हो, क्योंकि ये बड़ी कंपनी की कैटेगरी में आता है, large and mid company company का कॉम्बिनेशन है। तो यहाँ पास पैसे लॉन्ग टर्म में आपके बहुत अच्छे बन सकते हैं। फ्रेंड इसमें आपको देखा होगा कि जो रेट है 22.41%, तो मैं सीधे म्यूचुअल फंड कैलकुलेटर में चलूंगा जहां 22.41% का है। चलो मंथली इन्वेस्टमेंट में आपको मैं दिखा रहा हूं कि मंथली इन्वेस्टमेंट आपको यहां पास कितना करना होगा। 1000 मंथली इन्वेस्टमेंट करना होगा। रेट मैंने डाल दिया है एंड 25% मान के चलते हैं। सपोज आपकी एज आज 20 से 25 साल है, सपोज एग्जांपल सपोज कर रहे हैं हम, तो 25 साल एज है, केवल इस फंड के बारे में बात कर रहा हूं मैं। अभी तो इतने चांसेस हैं कि आप इस फंड में पैसे बढ़ाओगे भी, हमेशा तो हजार रुपए करोगे नहीं। तो देखो क्या ताकत होती है कंपाउंड इंटरेस्ट में। जैसे आप 25 साल में इंटरेस्ट करोगे तो आपका इन्वेस्टमेंट बनेगा 3 लाख। Mutual fund calculator आपको दिख रहा होगा, डिस्क्रिप्शन में लिंक डाल दूंगा मैं आपके लिए। 3 लाख आप इन्वेस्टमेंट करोगे, जहां पास आपका रिटर्न 1 करोड़ 39 लाख बन सकता है। I understand 25 years बाद 1 करोड़ 39 की वैल्यू उतनी नहीं रहेगी, लेकिन मैं केवल यहां एक फंड की बात कर रहा हूं यार, कि आपका एक छोटा सा फंड, एक छोटी शुरुआत, जहां पास आप एक छोटी शुरुआत करके बहुत अच्छा पैसा बना सकते हो। तो बात यह होती है कि हम लोग ओवरऑल क्या करते हैं, हम ये सोचते हैं कि यार देखा जाएगा आगे क्या होगा, लेकिन ना शुरुआत आज से ही करने की जरूरत है हमारे दोस्त, क्योंकि आज शुरुआत करोगे ना तब जाके आपको ना कुछ समय बाद फील होगा कि यार जो मैंने शुरुआत, जो मैंने नींव रखी थी ना, तो रियल में वो नींव कितनी स्ट्रांग रही। यही कहानी होती लोअर मिडिल क्लास की, क्योंकि बहुत रिस्पॉन्सिबिलिटी होती है, लेकिन उस रिस्पॉन्सिबिलिटी में भी वो बहुत अच्छा सोना खरा बन सकता है। जो सोच लिया कि आज से मुझे शुरुआत करनी है, तो वो जाके बहुत अच्छा अपना इन्वेस्टमेंट को लेके, प्लानिंग को लेके बहुत अच्छा पैसा बना सकता है। तो ये था आज की वीडियो में जो लोअर मिडिल क्लास जो सोचते थे कि हम लोअर मिडिल क्लास से अपर नहीं बन सकते, तो उनके लिए एक छोटा सा इंस्पिरेशन वाला वीडियो था कि यस आप बन सकते हो, थोड़ा सा स्ट्रेटेजी अपन को बदलनी पड़ेगी, थोड़ी सी प्लानिंग करनी पड़ेगी। कैसा लगा वीडियो जरूर बताना कमेंट सेक्शन में। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के साथ, तो अपना ध्यान रखिए। बाय बाय, टेक केयर, जय हिंद।